हमारी आवाज को आप कभी दबा नहीं सकते हैं।
हिटलर को भी लगता था कि हम बहुत लोकप्रिय हैं, लेकिन क्या हुआ हिटलर के साथ?
कि अब इनकी किरकिरी होने वाली है पश्चिम बंगाल में।
अरे ये सिलसिला कब तक यूं ही चलता रहेगा? सियासत अपनी चालों में किसानों को छलता रहेगा। ये सरकार छलने का काम कर रही है।
अक्कड़ बक्कड़ बम्बे दो, नब्बे पे डीजल, सौ सौ पेट्रोल, सौ में लगा धागा, सिलेंडर गैस उड़ के भागा। वही तो हाल है देश में।
नमस्कार दोस्तों, मैं शिव और इस समय गाजीपुर बॉर्डर पर मौजूद हूँ। गाजीपुर यानी जहाँ पर किसानों का आंदोलन लगातार जारी है, लेकिन मेन स्ट्रीम खबर, जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसमें जो खबर चल रही है, खबर ये चल रही है कि चंद किसान मौजूद हैं, मंच के सामने दो चार किसान बैठे हुए हैं। किसान भ्रमित थे लेकिन अब वो अपने घरों की ओर लौट गए हैं। लेकिन हम ज़मीनी हकीकत पर विश्वास करते हैं और ज़मीनी हकीकत आपको दिखाते हैं, ग्राउंड रिपोर्ट दिखाते हैं। तो इसी को देखने के लिए हम गाजीपुर पे गाजीपुर आए हैं। आप देख सकते हैं ये मंच है जहां पर मंचन चल रहा था, लेकिन अब ये मंचन जो है ख़त्म हो चुका है। और दूसरी तरफ आप देखिए कि भीड़ लगी हुई है, लोगों की बड़ी तादाद में भीड़ लगी हुई है। जो दो चार जो तस्वीरें दिखाई जा रही थी उसके उलट ये तस्वीरें हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया में खबर चल रही थी कि चंद किसान बचे हैं, तो क्या हुआ, आप लोग भाग गए थे क्या?
<clears throat> वही जोश, वही जुनून, वही ताकत के साथ ये आंदोलन पचासवें दिन, छियासवें दिन लगातार तीन महीने से जारी है। लेकिन कुछ सरकार और सरकार के चमचे गोदी मीडिया को दिख रहा है कि ये आंदोलन खत्म हो गया है। उनकी ये भूल है, ये आंदोलन तब तक जारी रहेगा जब तक हमारी मांग पूरी नहीं हो जाती है। क्योंकि जिनको लगता है कि आंदोलन 28 तारीख को, 28 जनवरी को भी कुछ गोदी गोदी मीडिया को लग रहा था ये आंदोलन खत्म हो जाएगा, लेकिन आंदोलन नहीं खत्म हुआ। ये आंदोलन, ये भाजपा और आरएसएस और ये सरकार गोदी मीडिया का ऐसा तमाचा है जिन लोगों को लगता था ये आंदोलन खत्म हो जाएगा।
नहीं, जो मीडिया में दिखा रहे थे कि उसमें दो चार किसान दिख रहे थे।
देखिए, मीडिया तो ये भी दिखा रही थी कि ये खालिस्तानी है, मीडिया ये भी दिखा रही थी कि चंद मुट्ठी भर किसान है, मीडिया ये भी दिखा रही थी कि हम उसको दिल्ली नहीं जाने देंगे, लेकिन हमने दिल्ली भी गए, बॉर्डर पे भी तीन महीने से रुके हुए हैं। चंद मुट्ठी भर रहते तो पुलिस हमको उठाकर फेंक देती, लेकिन डर से पुलिस भी नहीं आती है क्योंकि हमारा संख्या लाखों की संख्या में है, हजारों की संख्या में, कौन उठाएगा, कौन उठाएगा? जिनको लगता है कि दो चार हैं तो अच्छी बात है, दो चार है, आके उठा ले, हम बता देंगे दो है कि चार है कि तुम्हारा ईंट का जवाब पत्थर से नहीं मिलेगा। तब लोनी का विधायक भी आया था खाली करवाने के लिए, बैरंग लौटना पड़ा। उत्तर प्रदेश पुलिस भी आई थी खाली करवाने के लिए, बैरंग लौटना पड़ेगा। जब तक हमारी मांग पूरी नहीं हो जाती, किसी के मां के जने में हिम्मत नहीं जो हमारा आंदोलन को ख़त्म कर सकता, कोई नहीं ख़त्म कर सकता है, क्योंकि नदी का रास्ता पहाड़ कभी नहीं रोक सकती है। नदी अपना रास्ता पहाड़ को चीर कर बनाता है। उसी तरीके से किसान आंदोलन तब तक जारी रहेगा जब तक हमारी मांग, किसानों की मांग पूरी नहीं हो जाती।
जारी तो रहेगा, लेकिन सवाल यहाँ कि तीन महीने, करीब तीन महीने होने जा रहे हैं, लेकिन कुछ दिखाई नहीं दे रहा है इसमें। तो आप लोग मतलब हार दिख रही ना आप,
देख देखिए, जुल्मी कब तक जुल्म करेगा सत्ता के गलियारों से? जर्रा जर्रा गूंज उठा है किसान के नारों से। सरकार मानने को तैयार है, सरकार अमेंडमेंट पे आई ना कि 18 महीने स्टे कर देते हैं, क्योंकि पाँच राज्यों में चुनाव है। आप अभी पंजाब में देखा होगा आपने, अकाली हाफ हुआ, भाजपा साफ हो गई। जो ढाई किलो का हाथ लेकर कहते थे उनको ढाई सीट भी नसीब नहीं हुई। आप समझिए, ये एमएसपी गारंटेड कानून जो है, ये सरकार इसको चुनावी मुद्दा बनाना चाहती थी, किसानों को भ्रांतियां फैलाना चाहती थी, किसानों को कमजोर करना चाहती थी। ये सरकार जो तुष्टीकरण की राजनीति करती आई है वही अपनाना चाहती थी, लेकिन किसान अपने संघर्षों से अडिग रहे, इसलिए क्योंकि ये जो बैठी तानाशाह सरकार है, इसके आवाज को और इसको घुटने टिकवाने के लिए प्रत्येक किसान, देश का प्रत्येक नौजवान इस सरकार के खिलाफ आवाज है। आप हमें विभिन्न विभिन्न नामों से पुकार सकते हैं, लेकिन हमारी आवाज को आप कभी दबा नहीं सकते हैं, चाहे जो हो, ये सरकार ये घुटने टेकेगी।
लेकिन दावा तो ये किया जा रहा है कि बंगाल जीतने जा रही है बीजेपी।
देखिएगा ना, भाजपा बंगाल से वही हाल होगा जो पंजाब के जनता मालिकों ने किया है। मैं शुक्रिया अदा करता हूं पंजाब के जनता के मालिकों का, आपने समझा किसानों का दर्द और समझते हुए भाजपा के आपने जमानत जब्त कर दिया। एक बात समझ लीजिएगा पत्रकार महोदय, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक देश में जहां भी चुनाव होगा ये भाजपा के लोग का जमानत जब्त हो जाएगा। कुछ दिनों में अगर किसानों की मांग सरकार नहीं मानती है तो वही हाल होगा जो भाजपा के लोगों को हरियाणा में होने जा रहा है। आपने हरियाणा में देखे होंगे, हरियाणा के सीएम खट्टर साहब, खट्टर जी जब हेलीकॉप्टर से रैलियां करने आ रहे थे, वहां की जनता ने उनको बैरंग लौटा दिया, भगा दिया। उसी तरीके से भाजपा अगर किसानों की मांग पूरी नहीं करती है तो देश में भाजपा के लोग घूम भी नहीं सकते हैं। भाजपा के लोग जहां दिखेंगे वहां लोग लाल करना शुरू कर देंगे। बंगाल में देखिए ना, वहां पर दहाई के आंकड़ा में भी भाजपा नहीं पार करेगी और भाजपा के पार नहीं करेगी। बंगाल के लोग तो उसको ऐसा सबक सिखाएंगे जो घमंड में मोदी जी हैं वो घमंड उनका चकनाचूर हो जाएगा। क्योंकि किसानों के साथ अन्याय, अन्नदाताओं के साथ अन्याय, जो भगवान है पूरे देश को 130 करोड़ जनता को खिलाता है, उसके साथ अन्याय, और हम लोग चुप रहेंगे? देश के आम नागरिक चुप रहेगी? ऐसा नहीं होने वाला है। ये भाजपा को देखिए ना, ये सदन में गुमा है कि हमको इतना सीट है, ये सड़क पे आने में देर नहीं लगेगी। हिटलर को भी लगता था कि हम बहुत लोग प्रिय हैं, लेकिन क्या हुआ हिटलर के साथ? वही प्रधानमंत्री मोदी जी को भी लगता है कि हम लोग प्रिय हैं, लेकिन अब देखिए ना क्या हो रहा है। ये सरकार कहीं ना कहीं घमंड में चूर है, लेकिन देश की जनता समझ चुकी है और यह बीजेपी जहां से चुनाव होगा तहां तहां देखिएगा जमानत जब्त होने का काम होगा।
अच्छा, बीजेपी जो दावा वो है कि बीजेपी सरकार ने पाकिस्तान को टाइट किया, राम मंदिर बनाया, फिर किसान पे क्यों भरोसा नहीं है, किसान बिल पे क्यों नहीं भरोसा है, मोदी सरकार पर आप भरोसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं?
जब से मोदी सरकार आई है आप फंसे हैं कभी? आपसे पूछ रहा हूँ मैं, कभी ऐसी आई है आपको?
आज आपको हंसना चाहिए क्योंकि अब इनकी किरकिरी होने वाली है पश्चिम बंगाल में, जिस तरीके से अभी वहाँ पर हो रही है पंजाब में, इसी तरीके से बहुत बुरी।
क्यों राष्ट्रीय मीडिया तो कह रहे जीतने जा रहे हैं हम तो।
अरे राष्ट्रीय मीडिया क्या है, वो बिना पट्टे के कुत्ते हैं सारे के सारे जो बैठे हुए हैं, वो वो बकचोदी करते हैं फालतू की। उन्हें तहजीब ना तमीज़। भारत की भारत की स्थिति कहाँ चली गई है, उन दलालों के कारण तो गई है। वो जो बाहर बैठे हुए हैं ना सारे के सारे चैनल, जो अपने आप को ये कहते हैं कि हम देश के नंबर वन चैनल हैं, वो बाहर मीडिया, उनकी वजह से तो आज गर्द में चले गए हम। हमारी स्थिति क्या है आप बताइए हमें। हम कहीं भी नहीं टिकते। कई सारे देश तो हमारे देश पर प्रतिबंध लगा चुके हैं, पता है आपको? ये कहते हैं, सुनिए, ये कहते हैं कि भारत में अगर आपको जाना है तो अपनी जिम्मेवारी पर जाना होगा।
अच्छा, बीजेपी
भारत महिलाओं के लिए और पर्यटनों के लिए सुरक्षित देश नहीं है। जो देश अपने नागरिकों की रक्षा और सुरक्षा नहीं कर सकता वो पर्यटन की क्या करेगा?
आप लोगों को भ्रमित कर रहे हैं, आप लोग जो है भ्रमित कर रहे हैं, जो किसान हैं जो थोड़ा कम पढ़े लिखे उन्हें भ्रमित कर रहे हैं और आंदोलन में ला रहे हैं। ऐसा बीजेपी मुख्यालय में एक बैठक भी हुई और उन्होंने कहा है कि अपने सांसद विधायक सबसे कि वो बीच में जाए, जो लोगों को भ्रमित किया गया है बिल को लेकर उन्हें समझाएं।
अरे सरकार ये शतरंज का चाल चलना छोड़ दे। ये सरकार भ्रमित तो जनता को कर रही है। यही सरकार का स्लोगन होता था कि महंगाई मार हुई है। यही सरकार के समय में जब देश में चालीस रुपए प्रति बैरल, सौ रुपए प्रति बैरल जब डीजल हुआ करता था, तब दस सौ रुपए आप समझिए। लेकिन ये सरकार मौजूदा स्थिति में जो स्मृति ईरानी बैठी हो या कोई भी बैठा हो सत्ता में, ये सिर्फ और सिर्फ जुमलेबाजी की सरकार है। अरे ये सिलसिला कब तक यूं ही चलता रहेगा? सियासत अपनी चालों में किसानों को छलता रहेगा। ये सरकार छलने का काम कर रही है, लेकिन किसान आप लोगों को सी एन आर सी में हिंदू मुस्लिम लड़ाने का काम किया, लेकिन मोदी जी आपको धन्यवाद है कि आप हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई को एक कानून के जरिए एकजुट होने का काम किया। हमारे किसान भाई, आप हमारी आवाज को दबा कभी नहीं सकते हैं। आप कितने भी बैरिकेटिंग लगा सकते हैं, लेकिन देश के किसान अपना हक लेकर रहेगा। और इस सरकार को सीधा संकेत है कि आप जो बैठे हैं पंजाब और बंगाल और असम में, आपकी राष्ट्रीय मीडिया कुछ भी दिखा दे। ये जो आपके अर्नब गोस्वामी जी हैं, जो चाय बेचने वाली पार्टी के नेता कोकीन बेचने पे उतर आए हों, आप पमेला गोस्वामी को देखा होगा आपने, वो खुद ही भाजपा के लोगों के ऊपर आरोप लगा रही है कि ये जो सरकार में बैठे हुए हैं इनको यही हमें कोकीन बेचवाने का काम कर रहे हैं। ये सरकार तो पूरी भ्रष्ट हो चुकी है। इस सरकार का नाम है भ्रष्ट जनता पार्टी, बीजेपी नहीं भ्रष्ट जनता पार्टी है।
अच्छा, कहा जा रहा है जो पेट्रोल का डीजल, पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ा है, कहा रहा जा रहा है तो, तो राष्ट्र राष्ट्र हित में बढ़ा है ना।
अक्कड़ बक्कड़ बम्बे दो, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे दो, अस्सी पेट्रोल, नब्बे पेट्रोल, सौ सौ नब्बे डीजल, सौ सौ पेट्रोल, सौ में लगा धागा, सिलेंडर गैस उड़ के भागा। वही तो हाल है देश में कि एक समय जब सौ रुपए डॉलर बैरल पेट्रोल आता था, उस समय साठ रुपए देश में बिका करता था, लेकिन आज चालीस रुपए चालीस डॉलर के बैरल पेट्रोल आ रहा है तो देश में सौ रुपए पेट्रोल बेचा जा रहा है। ये सर
देश हित में ना, दावत है देश हित में।
एक काम काम कीजिए, कौन कह रहा है देश हित में? देश हित में अगर होता बीजे, अरे अंधभक्त की बात मत कीजिए ना।
बीजेपी के लोग कह रहे हैं।
अंधभक्त के लोग, अंधभक्त के लोग, अंधभक्तों को नहीं समझा सकते हैं आप। जिनको लगता है कि फेयर लवली लगाने से भैंस गोरी हो जाती है, मोदी जी ने कह दिया कि भैंस फेयर लवली लगाने से भैंस गोरी हो जाती है, वो लोग तब तक लगाते रहते हैं जब तक भैंस नहीं गोरी हो जाती है। अंधभक्त तो भैंस को भी गोरा कर देंगे, तो इनकी बात मत कीजिए। अंधभक्त वह होता है जो उसके दिमाग में गोबर भर चुका है, ब्रेन वॉश कर चुका कर दिया गया है। एक बात कहें देश हित में, तो एक काम कीजिए ना, रामदेव बाबा जी अपने पतंजलि कंपनी का 90% हिस्सा देश हित में देश को दे दीजिए, देश के खाते में दे दीजिए, देश के लिए कुछ समर्पित कर दीजिए। ये लोग नहीं कर सकते हैं। देश हित के लिए केवल आम नागरिक करेगा, और देश हित के लिए हमने पहले से ही कुर्बानी दे चुका है। मोदी जी, देश हित के लिए आपको सत्ती गद्दी छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग गद्दी में रहकर देश के आम नागरिक का, किसानों का, युवाओं का भला नहीं हो सकता है। ये लोग ये लोग कहीं ना कहीं देशद्रोही लोग हैं। जो लोग अंग्रेजों के तलवे चाटा करते थे वो हमारे बारे में नहीं सोच सकते हैं, वो अडानी और अंबानी के बारे में सोच सकते हैं। इसलिए सरकार को ही उखाड़ फेंकने की जरूरत है।
अच्छा, पीएम पीएम pm modi ने एक और बात कही थी, बात ये कि जो महंगाई है ये तो विपक्ष और कांग्रेस की देन है ना, इसी वजह से आज महंगाई है।
नहीं, आपको एक चीज़ और बता देते हैं कि उन्होंने ये कहा कि पिछली सरकारों ने पेट्रोल के लिए काम नहीं करा और देश को आत्मनिर्भरता की तरफ नहीं लेके गए। आपको जानकारी दे दूं, सन 2011 में भारत के अंदर कच्चा पेट्रोल 11% उत्पत्ति होती थी भारत के अंदर, आज वो घटकर 14% पे आ गई है। आपको जानकारी दे दूं, सी और एनआरसी की आपने बात कही, अभी कल ही खुलासा हुआ कि भाजपा के लोगों ने भाजपा में बांग्लादेश के लोगों को पश्चिम बंगाल में अपना जिला अध्यक्ष तक का नियुक्त कर रखा है। ये कमाल की बात है। जो सी और एनआरसी की बात करते हैं वही विदेशियों को, बांग्लादेशियों को अपनी पार्टी में जिला अध्यक्ष बनाने का काम करते हैं। समझ रहे हैं आप? ये है इनकी दोहरी चाल। ये इनका एक सीधा सा फंडा है, लोगों को गुमराह करो और अपनी जेब मजबूत करो। इन्होंने पूरे देश को खोखला कर दिया है, सारी संस्थाएं बेच दी हैं, स्थिति देश की डमाडोल हो चुकी है। आज देश हाशिए पर आ चुका है। इंटरनेशनल स्थिति में देखें, अगर हम यूएनओ की बात करें या दूसरे देशों से हम अपनी तुलना करें तो हम उस पाकिस्तान से अपनी तुलना करते हैं जो पाकिस्तान हमारा पासंग भी नहीं बैठता। आप समझ रहे हैं ना? पा, पाकिस्तान की इतनी खुद की इकोनॉमी नहीं जितना उत्तर प्रदेश विकास में हर साल खर्च कर देता है। हम ऐसे देशों से अपनी तुलना कर रहे हैं, तो अगर हमें तुलना करनी तो अमेरिका से करनी चाहिए, ब्रिटेन से करनी चाहिए। हम जब पहले ही कमज़ोर से तुलना करेंगे तो हम तो कमज़ोर ही हो जाने तो तो हमें तो कमज़ोर कर दिया ना इस सरकार ने। ये सरकार देश विरोधी है, जन विरोधी है, युवा विरोधी है, कृषि विरोधी है, किसान विरोधी है। ये सब हमारे समझ में आ रहा है।
सरकार, सर एक सवाल ये कि सरकार पर दबाव तो बना नहीं, अगर सरकार पर दबाव बनता तो बातचीत संवाद का रास्ता खोलती सरकार, लेकिन बातचीत की कहीं कोशिश भी कवायद भी नहीं हो रही है।
देखिए बातचीत अभी क्या करे वो बातचीत, क्योंकि ये चुनाव में अभी व्यस्त हैं। आज गृह मंत्री amit shah जी बंगाल से कहते हैं कि बंगाल में हमारे 130 जो भाजपा कार्यकर्ता हैं उनको ये ममता सरकार वो करवा रही है। अगर हमारी सरकार तो नहीं होती तो ये हत्याएं नहीं होगी। अरे उत्तर प्रदेश में आप देख लीजिए हाथरस जैसा कांड, अभी उन्नाव में जो तीन बच्चियों के साथ हुआ इतना घिनौना काम, जो सरकार इस स्लोगन कहती है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, आज वही सरकार के तानाशाहियों में बेटी डराओ और बेटी सताओ का काम किया जा रहा है। अरे जो सरकार में प्रशासन में बैठे लोग उन बेटी का जो दाह संस्कार कर देते हैं, यही जनता अब की बार भाजपा का दाह संस्कार कर देगी। जैसे आप पंजाब में देखे होंगे, इनका पिंडदान ये जनता ही करेगी। ये मौजूदा सरकार अपनी तानाशाही रवैये को छोड़े और किसानों के जो तीन कानून है इसको वापस ले और एमएसपी पे गारंटेड कानून बनाए और ये सरकार एफसीआई के थ्रू अनाजों की खरीद करे ताकि हमारे गरीब जो लोग हैं देश में उनको कोटे के द्वारा गेहूं, धान, चावल ये सब मिले और निम्न दरों में कम, सबसे कम प्राइस में मिले। लेकिन ये सरकार डीबीटी के थ्रू चंद दस रुपए और बीस रुपए दे के मुंह चुप कराना चाहती है, लेकिन ये जनता चुप नहीं होगी, क्योंकि आप बैठ के बॉर्डर पे कीले लगा सकते हैं, बैरिकेटिंग लगा सकते हैं, लेकिन हमारी आवाज़ों पे, हमारे सीने पर आप कभी गोली नहीं चला सकते हैं, क्योंकि ये युवाओं की आवाज़ है। और जब युवा हुंकार भरता है या देश का किसान हुंकार भरता है तो दिल्ली क्या चीज है, सरकार की कुर्सी हिलनी तय है और ये हिला के रहेंगे।
एक आखिरी सवाल, एक आखिरी सवाल ये कि बात बनेगी, आपको लगता है कि सरकार मानेगी बात?
बिल्कुल सरकार मानेगी।
मानेगी तो कैसे मानेगी?
सरकार, जब हमारा देश गुलाम था तो उस समय अंग्रेज भी बोला करते थे कि इस देश को छोड़कर नहीं जाएंगे। जब माता सीता जी को और रावण भी अपहरण किया था, उस समय भी रावण कहता था कि सीता जी को नहीं छोड़ेंगे। उस हाँ, राक्षस राक्षस ने सीता जी को कहा था कि हम नहीं छोड़ेंगे, लेकिन रावण भी सीता जी को छोड़ना पड़ा, अंग्रेज को भी इस देश से जाना पड़ेगा।
रावण तो राक्षस था ना।
उसी तरीके से मोदी जी भी कह रहे हैं कि ये कृषि कानून रद्द नहीं होगा, आप थोड़ा सा इंतजार कीजिए, ये किसानों के बीच में घुटने टेकेगी सरकार और तीनों कृषि कानून रद्द करेगी और एमएसपी पे कानून बनाएगी। आप थोड़ा सा इंतजार कीजिए ना। घमंड जब रावण का नहीं रहा, ये मोदी का क्या रहेगा? हिटलर शाही हिटलर का नहीं रहा, ये मोदी का क्या रहेगा? यही लोग कहते थे कि हम लोग किसान नहीं हैं, लेकिन सरकार संशोधन करने पे तुली है कि नहीं तुली है? आप थोड़ा सा इंतजार कीजिए, सरकार अगर हमारी बात नहीं मानेगी तो हम लोकसभा भी पहुंचने का काम करेंगे, वहां से जाकर अपनी मांग और हक और अधिकार लेकर रहेंगे।
तो एक तरीके से जो है वो किसान भी अपना स्टैंड क्लियर कर चुके हैं और सरकार भी अपना रुख साफ कर चुकी है। लेकिन अब ऐसे में सवाल ये कि आखिर बात बनेगी कैसे, क्योंकि जो सरकार की जो संवाद का एक रास्ता था उसकी भी कवायद नहीं हो रही है। मैं Shiv, Ghazipur border. Thank you भाई।